गाजियाबाद की मोदी नगर पुलिस ने बीती 28 सारिक को मिली 11 साल के मासूम अधित्य की लाश के मामले का फुलासा कर दिया है पुलिस ने मामले में 5 आरोपियों को गिराफ़तार किया है जिन में से 2 आरोपियों को आज मीडिया के सामने लाया गया बताया जा रहा है कि अधित्य की चाचा का उनके पडोस में रहने वाली किशनपाल और उनकी पत्मी से नाली को लेकर विबाद चल रहा था जिसकी जलते किशनपाल ने अपने भतीजे और किराई की गुंडों से अधित्य को अगवा करा कर उसका करल करवा दिया पुलिस ने मामले में कई लोगों से पूछताच की और फिर रंजिश का एंगल भी खंगाला गया जिसके बाद ये सामने आया कि किशनपाल का परिवार ही इस हत्या को करवा सकता है और कड़ाई से पूछताच करने पर जानकारी जुटाई गई और आरोपियों को पकड़ लिया गया मामला काफी संसनी खेस था ग्यारा साल के अधित्य की लाश निवारी इलाके में खेस से बरामत की गई थी अधिलावन पड़ता हूं कि इस दस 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 पंद्र लाक रुप हैं जी सर क्या नाम भी आपका क्या गटना हुए आपके बेटे के साथ में क्या मामला है पूरा मैं और दुबान कर देई को लोक कह लोग ते जए अच्छा दाल रन के बाइके ऑच्छा आपको माम पर तो कौन लोग ते वो मालम नहीं हुआ कुछ अपर कब की बात है यह आठ बसके लिए कल किस्ट है आठ बसके लिए साम को अभी तो कुको जान करें नहीं हुए थाने में रिपोर्ट दर्ज करा ही आपना क्या क्या रहे हैं कारवाई कर दें तो आपको आसका कि आपके बच्चे का अप्रण हुआ है कोई फोन वोन आया नहीं है कुछ बेटा क्या साल का बच्च पड़ता है और से स्कूल में सबरस्वी पापने स्कूल